नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल UNTOLDSTUDIO में और मैं हूं रीटा। दोस्तों, भारत की मेज़बानी में होने वाले वनडे वर्ल्ड कप के schedule ICC ने रिलीज़ कर दिए हैं। ये टूर्नामेंट 5 अक्टूबर से शुरू होगा। भारत और पाकिस्तान के बीच 15 अक्टूबर को ये मुकाबले खेले जाएंगे। आपको बता दें कि दोनों टीमों के बीच ये ज़बरदस्त मुकाबला अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। लेकिन दोस्तों, इस बड़े मुकाबले से पहले Team India के लिए थोड़ी सी मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। जानिए कैसे, आज की वीडियो में हम वो भी आपको बताएं। तो Team India की कमान जो कि rohitsharma के कंधों पर है और वहीं पाकिस्तान की कप्तानी babarazam के पास है। और अगर इस मैच में Team India को जीतना है तो उनको पाकिस्तान के तीन खिलाड़ियों को रोकना होगा। तो अब हम आपको बताते हैं कि पाकिस्तान के वो कौन से तीन खिलाड़ी हैं जो Team India की जीत में रुकावट बने हुए हैं। तो पहले खिलाड़ी का नाम है shaheenshahafridi। अगर बात की जाए shaheenshahafridi की तो वो 36 मैचेस में 70 विकेट ले चुके हैं और उनका इकोनॉमी रेट पाँच दशमलव बावन का रहा है। और दुबई में उनका टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 के मुकाबले को कोई कैसे भूल सकता है, जब shaheenshahafridi ने भारत के तीन बड़े बल्लेबाजों को पवेलियन भेजा था और मेलबर्न में उन्हें पिछले साल एक भी विकेट नहीं मिला था जब वो भारत के खिलाफ भिड़े थे 2022 में। लेकिन इस साल Team India को shaheenshahafridi से थोड़ा संभल कर खेलना होगा। और अब अगला नाम है मोहम्मद rizwan का। विकेट कीपर और बल्लेबाज मोहम्मद rizwan का, जो भारत के लिए एक बड़ा खतरा साबित हो सकते हैं। बता दें कि उन्होंने अब तक सत्तावन वनडे इंटरनेशनल मैचेस में दो शतक और नौ अर्धशतक की मदद से उन्होंने 1408 रन्स बनाए हैं। और rizwan एक टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं और उन्हें रोकना भारतीय टीम के लिए बहुत ही ज़रूरी होगा। और अगर वो नहीं रोक पाते हैं तो यहाँ पे भारत के लिए मुश्किल बढ़ सकती। और इनके बाद आखिरी नाम आता है पाकिस्तान टीम के कप्तान babarazam का। बता दें कि पाकिस्तान के कप्तान babarazam अपने टीम के बड़े हथियारों में से शामिल हैं और वो टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं और अगर उनका बल्ला चला तो Team India के लिए बड़ी मुसीबत खड़ी हो सकती है। दाएं हाथ के बल्लेबाज babarazam अब तक 100 वनडे मैचेस में 18 शतक और 26 अर्धशतक की मदद से पाँच हज़ार नवासी रन्स बनाए हैं, जिसमें उनका ओवरऑल स्ट्राइक रेट नवासी दशमलव चौबीस का रहा है। तो ये थे वो तीन खिलाड़ी जो Team India के लिए बड़ी मुसीबत बन सकते हैं। ऐसे में पाकिस्तान टीम के खिलाफ rohitsharma की जो प्लेइंग 11 है वो सोच समझकर चुननी होगी। साथ ही गेंदबाज और बल्लेबाज पर भी बड़ी जिम्मेदारी देखने को मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पे पाकिस्तान के इन तीन खिलाड़ियों को रोकना बेहद ज़रूरी है अगर उन्हें ये वनडे वर्ल्ड कप जीतना है। उम्मीद है आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।
क्रिकेट जगत से जुड़ी नई और ताज़ा अपडेट्स के लिए UntoldStudio को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।